अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस में सुधार किया गया। एक सौ चारवां संविधान संशोधन दो हज़ार उन्नीस, दो दिसंबर दो हज़ार उन्नीस, एक सौ छब्बीसवां संविधान संशोधन विधेयक। ये आखिर क्या है, इसको मैं समझाता हूं आपको पूरा डिटेल में। अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस क्या है, यहाँ पर देखिए। अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस सत्तर वर्ष पश्चात सीटों का आरक्षण तथा विशेष प्रतिनिधित्व की समाप्ति। जो मूल संविधान को जब आप देखते हैं, मूल संविधान आप खोल के देख सकते हैं, जिसमें अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस में साफ साफ लिखा हुआ है कि सत्तर वर्ष पश्चात सीटों का आरक्षण तथा विशेष प्रतिनिधित्व की समाप्ति। ठीक है, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, जैसा कि मैं पहले समझा भी दे चुका हूं कि जब संविधान लागू हुआ वो तिथि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास थी। उस तिथि में जब आप सत्तर वर्ष ऐड करते हैं तब तिथि आती है छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस। तो छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस, जो कि वहां पे छब्बीस काउंटिंग हो चुका है, इसलिए एक दिन यहाँ पे कम होगा, पच्चीस जनवरी दो हज़ार बीस। तो पच्चीस जनवरी दो हज़ार बीस को ये तिथि कंप्लीट हो जाती है सत्तर वर्ष की, और स्वतः ही नियमानुसार जैसा कि इसमें उल्लिखित है अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस में कि सत्तर वर्ष पश्चात सीटों का आरक्षण तथा विशेष प्रतिनिधित्व की समाप्ति। अगर ऐसा होता कि अगर संविधान में संशोधन नहीं किया जाता तो एस सी और एस टी की जो आरक्षण की बात थी लोकसभा, विधानसभा में या और किसी भी जगह पे, वो स्वतः आरक्षण के जो टर्म्स है वो समाप्त हो जाते। कहने का मतलब वो कहीं के नहीं रहते, वो चाहे आरक्षण से रिलेटेड हो या शिक्षा, नौकरी, किसी भी तरीके का बात हो, वो खत्म हो जाता है, क्योंकि ये आरक्षण ही पूरा का पूरा खत्म करता है। यहाँ पे साफ साफ लिखा है सत्तर वर्ष पश्चात सीटों का आरक्षण तथा विशेष प्रतिनिधित्व की समाप्ति। तो अगर ये एक्सटेंड नहीं किया जाता, अभी दस वर्ष के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। यहाँ पे आइए समझिए, अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस में सुधार किया गया। क्या सुधार किया गया ये तो बता दिया हूं कि सुधार यही हुआ है जो दस वर्ष एक्सटेंड कर दिया गया है। अब यहाँ पर आप देखिए अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस के लिए हो गया क्लियर। अब एक सौ चारवां संविधान संशोधन, ठीक है, एक सौ चार constitution amendment दो हज़ार उन्नीस, ये आपका हुआ है दो दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को। डेट याद रख सकते हैं, वैसे महत्वपूर्ण नहीं है, ये महत्वपूर्ण है जो मैं बताने जा रहा हूं अभी, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये एक सौ चारवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस है और ये एक सौ छब्बीसवां संविधान संशोधन विधेयक था। तो ये दोनों में आखिर क्या बातें समान है, ये समझने की बात है। जैसे मैं इसको आसान भाषा में मैं आप लोगों को समझाऊंगा जो कि आप समझ सकते हैं। एक सौ चारवीं संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस एक सौ चार था और ये एक सौ छब्बीसवां, आखिर आप सोच रहे होंगे कि ये एक सौ चार है और विधेयक, जबकि एक सौ छब्बीसवां संविधान संशोधन विधेयक है, ये सेम ही है। अगर आपसे पूछा जाए कि एक सौ छब्बीसवां संविधान संशोधन विधेयक किस पर था, तो ये इसी नियम पर था, इसी पर ऐड किया गया। एक सौ छब्बीसवां संविधान संशोधन विधेयक ही है, लेकिन एक सौ चारवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस बना। ये कैसे होता है ये मैं आपको आसान भाषा में समझाने का प्रयास करता हूं। मान लीजिए आपने एक पत्र लिखा, किसी को आपने एक पत्र लिखा, मैं सरकारी पत्र की बात कर रहा हूं, तो जरूर आप उस पत्र में पत्रांक भी डालेंगे और दिनांक भी डालेंगे। पत्रांक और दिनांक मान लीजिए आपने इसी तिथि को मैं एग्जाम्पल के लिए मान लेता हूं कि दो दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को कोई आदमी एक पत्र लिखता है और उस पत्र का संख्या मान लीजिए कि एक सौ दस देता है। इससे क्या साबित होता है कि इससे पहले एक सौ नौ तक लेटर लिखे जा चुके हैं, तभी तो एक सौ दस दिया दो दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को। तो जब वो एक सौ दस दिया, वो किसी एक्शन के लिए कोई पत्र अगर लिखेगा, सरकारी पत्र अगर रहेगा, तो वो पत्र किसी काम के लिए ही लिखेगा। वो मान के चलिए किसी भी काम के लिए वो लिखा और वो काम नहीं हुआ, तो सिमिलर काम के लिए फिर वो एक पत्र लिख सकता है। आप रिमाइंडर भी समझ सकते हैं। तो जब वो रिमाइंडर भी लिखेगा, सेम सब्जेक्ट पर अगर लिखेगा, क्योंकि देखिए विधेयक तो बदल नहीं रहा, विधेयक तो वही है, लेकिन अगर विधेयक फेल कर जा रहा है, विधेयक क्यों फेल करता है, मान लीजिए सब अच्छा नहीं लगा या किसी तरीके का त्रुटि लगा या वीटो पावर का यूज कर दिया राष्ट्रपति और विधेयक को नहीं पास किए, तो वो तो अधिनियम नहीं बन पाया। तो अधिनियम जब नहीं बन पाया तो उस स्थिति में क्या होगा, आपका काउंटिंग नंबर तो बढ़ जाएगा जब आप सेकेंड बार भेजेंगे, थर्ड बार भेजेंगे। उसी तरीके से आप एक सौ दस लेटर आप लिखे, आपने लिखा एक सौ दस नंबर का लेटर, और क्या हुआ, एक सौ दस नंबर का लेटर लिखने के बाद आपको उसका रिजल्ट नहीं मिला। आप क्या करेंगे, रिमाइंडर लिखेंगे। अब जब रिमाइंडर लिखेंगे तो उस पत्र का संख्या आप एक सौ ग्यारह आप डालेंगे, फिर भी आप मान लीजिए उसका भी रिजल्ट जीरो रहा, इसका भी रिजल्ट आपका जीरो रहा। अब यहाँ पर नेक्स्ट भी रिजल्ट जीरो रहा तो आप एक सौ बारह लिखेंगे। प्रयास करते जा रहे हैं आप, नंबर बढ़ता जा रहा है, रिजल्ट जीरो। फिर आप एक सौ तेरह पत्र लिखेंगे सेम सब्जेक्ट के लिए, आप डिमांड करते जा रहे हैं, नहीं मिल रहा है, फिर भी आप ये तो काउंटिंग संख्या बढ़ते जाएगा। वही चीज है यहाँ पर, ये वो एक सौ छब्बीसवां संविधान संशोधन विधेयक ऐसा नहीं बता रहा है। इसमें एक चीज मैं क्लियर कर देना चाहूंगा कि ऐसा नहीं बता रहा है कि दोनों के बीच जो गैप है उतना ही बार इसको प्रयास किया गया, वो नहीं है, बल्कि ये नंबर बताता है कि जो दोनों के बीच में डिफरेंस है वो डिफरेंस जब से संविधान संशोधन हो रहा है, जैसे नाइनटीन फिफ्टी वन से हो रहा है, उन्नीस सौ इक्यावन में पहला संविधान संशोधन हुआ, तो उन्नीस सौ इक्यावन से जब से हो रहा है संविधान संशोधन, उससे लेके अभी तक जो दोनों के बीच में डिफरेंस है उतना ही क्या हुआ है, विधेयक फेल किया है। ये है एक सौ छब्बीस माइनस एक सौ चार अगर आप करते हैं तो आपके पास में बाईस आता है। बाईस विधेयक अभी तक फेल हो गया, उसमें कुछ राष्ट्रपति के वीटो लगे हुए हैं, कुछ कारण से सरकार बदल गया, विधेयक फेल कर गया, तो ये कारण है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि बहुत से विद्यार्थियों को और बहुत से स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आता कि दोनों आखिर असमान कैसे होता है। ठीक है, मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आइए चलते हैं आगे।
यहाँ देखिए आप ध्यान से, जैसे कि पहले ऊपर में तो क्लियर हो गया, अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस भी क्लियर हो गया, और किस प्रकार से मैंने पहले बताया कि किस प्रकार से एक सौ चारवीं संविधान संशोधन है और एक सौ छब्बीसवां संविधान संशोधन वो विधेयक था। आपसे अगर पूछा जाए, एक प्रश्न के बारे में मैं थोड़ा सा चर्चा कर लेता हूं, इसलिए कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है और चर्चा करना यहाँ पर आवश्यक भी है। अगर प्रश्न में ऐसा पूछा जाए कि जो एक सौ चारवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस था वो कौन सा विधेयक था, तब आप उस विधेयक का नाम एक सौ छब्बीसवां देंगे, एक सौ छब्बीसवां संविधान संशोधन विधेयक था। ठीक है, यहाँ पर आप देख भी पाएंगे एक सौ चारवीं संविधान संशोधन अधिनियम जो है एक सौ छब्बीसवीं विधेयक थी। तो ये आप बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। उसी तरीके से अगर एक सौ तीनवीं भी मैं पढ़ाने जा रहा हूँ, अभी वन हंड्रेड थर्ड के बारे में बताऊंगा कि संविधान संशोधन अधिनियम में ऐसी क्या खास बातें थी, इसको भी मैं बहुत स्पीड से मैं पढ़ा देता हूँ कि किस प्रकार से इसमें क्या खास बात रही है। इसमें आप खास बात देखेंगे एक सौ चौबीसवां संविधान संशोधन विधेयक है। तो देखिए एक गैप है जो कि मेंटेन करके चलता है। अगर मान के चलिए अभी तक वन हंड्रेड फोर्थ संविधान संशोधन अधिनियम है आया है, अभी एक सौ पांचवी अगर मान लीजिए अभी अधिनियम अगर पारित हो जाती है तो ये गैप तो रहेगा ही रहेगा, क्योंकि एक सौ छब्बीसवां के बाद विधेयक जो विधेयक का जो लेटर नंबर होगा, विधेयक का जो नंबर होगा वो तो एक सौ छब्बीसवीं के बाद एक सौ सत्ताईसवीं चला जाएगा। तो ये गैप हमेशा बना हुआ रहेगा हर एक के साथ में, और ये गैप बढ़ता जाएगा तब बढ़ेगा जब विधेयक फेल करेगा तब बढ़ता जाएगा। अगर विधेयक अगर सिमिलर अगर कांस्टेंट भी अगर रहता है, स्थिर भी अगर रहता है, तो भी जो गैप है वो तो रहेगा ही रहेगा, क्योंकि उसको आप माइनस कर नहीं सकते। जो हो चुका है इवेंट्स उसको आप माइनस कर नहीं सकते। हाँ, ये कम संख्या में हो सकता है, अगर बात करें आगे आने वाले समय में तो ये उसी तरीके से ही बढ़ेगा जैसे पिछले बार बढ़ा था, चूंकि सरकार कभी पलट सकता है, सरकार सेम आएगा, राष्ट्रपति कभी वीटो लगाएगा। तो जिस तरीके का गैप जितने ईयर्स में बना है, जैसे अभी पचास उन्नीस सौ पचास इक्यावन से आप देख सकते हैं लगभग लगभग पचास अभी सत्तर साल के गैप हो रहे हैं, तो सत्तर साल में जितना गैप यहाँ पे बन रहा है, चौबीस गैप बन रहा है, इसी तरीके का अंदाज लगा के चल सकते हैं कि गैप बनता हुआ चलेगा। आगे आइए मैं बताता हूँ। एक सौ चार संविधान संशोधन विधेयक द्वारा संसद में एंग्लो इंडियन समुदाय के प्रदत्त आरक्षण को समाप्त कर दिया गया है। ये समाप्त कर दिया गया का क्या अर्थ है, इसको भी आप समझिए। अगर मान लीजिए इस इन लोगों के लिए कुछ भी बातें नहीं कही गई तो वो ऑटोमेटिकली समाप्त हो गया, क्योंकि जैसे दस वर्ष के लिए एक्सटेंड कर दिया गया तो हम ये समझते हैं कि वो सही है, वो हो गया। लेकिन अगर इनको भी अगर एक्सटेंशन अगर दे दिया जाता तो, क्योंकि यहाँ पे क्या है नियम, सत्तर वर्ष पश्चात सीटों का आरक्षण तथा विशेष प्रतिनिधित्व की समाप्ति, तो ये विशेष प्रतिनिधित्व के अंतर्गत आ रहा था, यह आरक्षण भी माना जा सकता है और विशेष प्रतिनिधित्व भी था, क्योंकि एंग्लो इंडियन समुदाय के लोग थे। ठीक है, तो एक सौ चार संविधान संशोधन इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है कि जिस प्रकार से एस टी एस सी को महत्वपूर्ण आरक्षण एक्सटेंड किया गया दस वर्षों के लिए, उसी प्रकार से आप देख सकते हैं कि वहीं अगर मान के चलिए अगर दिया जाना था, सरकार का डिसीजन लेती तो ऐसा हो सकता था कि जो एंग्लो इंडियंस हैं उनको दस वर्षों के लिए, बीस वर्षों के लिए, पचास वर्षों के लिए, दो वर्षों के लिए, कुछ भी वर्षों के लिए, कुछ समय अंतराल के लिए आरक्षण दिया जा सकता था, लेकिन सरकार ने कोई भी विचार नहीं किया। तो जैसा कि अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस कह रहा था उसके अनुसार ये स्वतः समाप्त हो गया। कोई भी इन्होंने एडिशन का काम नहीं किया है कि इनका समाप्तिकरण किया जा रहा है, लेकिन जहां पे उन्होंने इन पर विचार नहीं किया इसके कारण से ये स्वतः समाप्त हो गया। ठीक है, अब आगे चलते हैं। आरक्षण के तहत एंग्लो इंडियन समुदाय के दो सदस्य लोकसभा में, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि आरक्षण जिस प्रकार से एंग्लो इंडियन को दिया हुआ था और संविधान द्वारा इन लोगों को जो आरक्षण मिला हुआ था उसके अनुसार दो सदस्य लोकसभा में प्रतिनिधित्व करते थे, करते आ रहे थे, प्रतिनिधित्व करते थे। अब ये प्रतिनिधित्व समाप्त हो चुकी है। तो ये हमेशा आप याद रखेंगे, परीक्षा के दृष्टिकोण से ये भी महत्वपूर्ण है और ये भी महत्वपूर्ण है कि एक सौ तीनवीं संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस कौन सा विधेयक था, तो ये एक सौ चौबीसवीं संविधान संशोधन विधेयक थी और एक सौ चारवीं संविधान संशोधन अधिनियम जो है वो एक सौ छब्बीसवीं है, ये आप याद रखेंगे। चलिए देखते हैं एक सौ तीनवीं संविधान संशोधन को तेजी से। एक सौ तीनवीं संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस। चलिए आइए देखते हैं इसमें क्या खास बात है और ये क्या क्यों समाचार पत्रों और बहुत से करंट अफेयर्स और सभी न्यूज़पेपर्स में छाए रहे और इसका क्या महत्व है एग्जाम के दृष्टिकोण से और ये क्यों हमें जानना चाहिए, इसके बारे में शॉर्ट में समझते हैं और बिल्कुल आसान शब्दों में समझने का प्रयास करते हैं। इस संविधान संशोधन के द्वारा आर्थिक रूप से कमजोर सामान्य वर्ग सवर्णों को दस प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई। ये तो आप लोग सभी जानते होंगे, इसमें मुझे कोई दो राय नहीं लग रहा है कि कोई भी नहीं जानता होगा, क्योंकि सभी लोग जानते हैं कि सवर्णों को दस प्रतिशत का आरक्षण दिया गया, लेकिन बहुत से लोग ये नहीं जानते होंगे कि ये एक सौ तीनवीं संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस थी। इसका नाम एक सौ तीनवीं संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस थी और ये एक सौ चौबीसवां संशोधन विधेयक था। तो ये आपको इतनी बातें जाननी चाहिए। अब आगे आइए, बता रहा हूं मैं कि आगे क्या महत्वपूर्ण है और ये क्यों और किस प्रकार से संशोधन में लाया गया, आखिर क्या कारण रहा। बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि इनके विरोध में हैं, बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि इनके समर्थन में हैं। तो समर्थन और विरोध का यहाँ पे मैं चर्चा नहीं करूंगा, लेकिन संविधान में जब ऐसी कुछ तो बातें हैं जिससे कि ये जोड़ा गया, अगर संविधान में ऐसी कोई चर्चाएं नहीं होती तो ये जोड़ा नहीं जा सकता था। आइए देखते हैं कि ऐसा संविधान में क्या कमजोरी पाया गया या संविधान में क्या ऐसा मिला जिससे कि इन लोगों को आरक्षण दिया गया और उनका लाभ मिल रहा है। यहाँ पर देखिए, संविधान संशोधन अधिनियम में संविधान के अनुच्छेद पंद्रह और सोलह का प्रयोग किया गया है, ये महत्वपूर्ण है। ठीक है, यहाँ पे अनुच्छेद पंद्रह और अनुच्छेद अनुच्छेद सोलह को देखेंगे कि इसमें ही सारी बातें छिपी हुई हैं। संविधान संशोधन अधिनियम में संविधान के अनुच्छेद पंद्रह और सोलह का प्रयोग किया गया है और आरक्षण दिया गया है। आरक्षण का प्रयोग यही अनुच्छेद पंद्रह और सोलह के तहत मिला है। ठीक है, यहाँ पर देखेंगे कि अनुच्छेद पंद्रह में क्या खास बातें हैं। अनुच्छेद पंद्रह कहता है क्या है, धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर निषेध है। इसको समझ लेते हैं। बहुत से लोगों को ये समझ में नहीं आता है, केवल धर्म तो समझ रहे हैं, मूल वंश क्या है, लिंग भी समझ रहे हैं, जाति भी समझ रहे हैं, जन्म स्थान भी समझ रहे हैं, लेकिन ये धर्म और मूल वंश लग रहा है कि मैं बता दे, दे रहा हूँ, एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। धर्म, देखिए धर्म को ऐसे समझा जा सकता है और मूल वंश को इस प्रकार से समझा जा सकता है कि मान लीजिए किसी व्यक्ति का जन्म पंडित परिवार में हुआ तो जन्म से ही वो पंडित हो जाता है। अगर किसी व्यक्ति का जन्म अगर किसी व्यक्ति का जन्म हरिजन परिवार में हुआ तो वो व्यक्ति हरिजन हो जाता है। और उसी प्रकार से अगर किसी व्यक्ति का जन्म मुस्लिम परिवार में हुआ तो उस व्यक्ति वह व्यक्ति जन्म से ही मुसलमान हो जाता है। तो यहाँ पे मूल वंश को मैं समझाना चाह रहा हूँ कि मूल वंश क्या है। मूल वंश वही है जो उसे जन्म से मिलता है। अगर कोई व्यक्ति अगर पंडित के घर में जन्म लिया तो उसका मूल वंश पंडित है। ठीक है, टाइटल में कुछ भी लिखे, झा लिखे, पांडे लिखे, ओझा लिखे, कुछ भी लिखे, बट वो मूल वंश उसका पंडित है और वही उसका धर्म है। तो मूल वंश और धर्म आप समझ रहे होंगे कि धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर। तो ये आप याद रखेंगे कि कोई भी धर्म का व्यक्ति हो, कोई भी मूल वंश धारित करता हो, कोई भी जाति का व्यक्ति हो, किसी भी लिंग का हो, चाहे स्त्री चाहे पुरुष, या किसी भी स्थान से बिलोंग करता हो, के आधार पर आप उसको विभेद नहीं कर सकते, आप उसे अलग नहीं कर सकते, उसको विभेद या अलग करना निषेध है। तो ये है अनुच्छेद पंद्रह की खास बातें। आप ये बिल्कुल याद रखेंगे कि धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान एक दो तीन चार पांच है फैक्टर, जो कि आपको याद रखना है कि इनके आधार पर किसी को भी आप अलग नहीं मान सकते, ऐसा कि भारतीय संविधान में अनुच्छेद पंद्रह में उल्लिखित है। तो जैसा कि यहाँ पे पंद्रह के अनुसार कह रहा है कि हम किसी को धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्मस्थान के आधार पर अलग नहीं कर सकते। तो यहाँ पर बात आती है सवर्णों की। तो सवर्ण में आपके कौन से आते हैं? सवर्ण में आते हैं जो हाई क्लास के लोग हैं। हाई क्लास में आप समझ रहे होंगे जिनको रिजर्वेशन नहीं है, जैसे कुछ लोग लाला जो वैश्य में आते हैं और कुछ लोग पंडित जी हैं, उन लोगों को आरक्षण का लाभ दिया गया है। चूंकि यही बता रहा है कि चूंकि धर्म के आधार पे, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पे, तो यहाँ पे यूज हुआ है, लिंग भी नहीं यूज हुआ, जन्म स्थान भी यूज नहीं हुआ, मूल वंश माना जा सकता है कि मूल वंश, धर्म और जाति, तो धर्म, मूलवंश और जाति इसी के आधार पे मिला हुआ है सवर्णों को लाभ। कि धर्म, भाई कोई भी धर्म का हो, पंडित जी हैं उससे क्या हो गया, हाई क्लास के हैं उससे क्या हो गया, उनको भी आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए। आइए आते हैं अनुच्छेद सोलह की ओर। लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता। लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता। लोक नियोजन किसी भी प्रकार का आ, सरकारी सेवा में जाने का अवसर हो, शैक्षणिक सेवा में जाने का अवसर हो, लोक नियोजन मतलब पब्लिक, जो पब्लिकली रिलेटेड ऑफिस हो, पब्लिक रिलेटेड आपका शैक्षणिक संस्थान हो, कोई भी ऑफिसेस हो, उसके लिए अवसर की समानता है। तो उसमें ऐसा नहीं कि केवल आरक्षण का लाभ केवल और केवल ओ बी सी को, एस सी और एस टी को मिले, ऐसा नहीं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि सवर्ण होते हुए भी आ, कास्ट सवर्ण में आता है, ठीक है, और पंडित जी रहते हुए भी गरीब हैं। तो उसी के आधार पे, आर्थिक आधार पर यह गणना की गई और निष्कर्ष निकाला गया सरकार में कि ये कोई आधार नहीं है कि किसी को जन्म के साथ ही, जैसे एस सी एस टी है, कोई भी जाति से बिलोंग करता है, अब ऐसा भी नहीं है कि एस सी एस टी सभी लोग गरीब हैं। एक एक परिवार में ऐसे भी हैं जिसमें पांच पांच छह छह व्यक्ति नौकरी करते हैं आरक्षण का ही लाभ लेके। क्योंकि किसी एक दो का नौकरी हो जाता है तो सपोर्ट करके फिर सारे पढ़ने लगते हैं, आरक्षण का लाभ फिर सबों को मिलता है। ऐसा संविधान में कहीं नहीं कहा गया है कि आपके घर में आरक्षण का लाभ मिल रहा है और दो या दो से ज्यादा या एक या एक से ज्यादा लोगों को नौकरी मिल चुकी है तो आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। अब पचास भी लोग हैं एक परिवार में और पचास भी व्यक्ति हैं, सभी को आरक्षण का लाभ मिलेगा। उसमें केवल और केवल आपको जाति फैक्टर काम करता है। क्योंकि जाति से आप एस सी या एस टी हो गए तो चाहे आप महीने में एक करोड़ रुपए भी कमाते हो उससे कोई मतलब नहीं है। उसके पिताजी एक करोड़ भी कमाते हो, कुछ भी करते हो, पचास हजार भी कमाते हो, फिर भी उनके बच्चे को लाभ आरक्षण का मिलेगा ही मिलेगा। और पंडित जी हों, सिन्हा जी हों और सवर्ण हो, वो उनके बच्चे अगर मान के चलिए या वे अगर महीने के सौ रुपए भी कमाते हो फिर भी उनको नहीं मिलता था आरक्षण का लाभ, क्योंकि वो आर्थिक रूप से तो कमजोर हो गए। तो यहाँ पे जो विसंगतियां थी उस विसंगति को समाप्त करने की कोशिश की गई। अनुच्छेद सोलह को यहाँ पे लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता भी बताता है। यहाँ पे पॉइंट बताता है कि अवसर की समानता, सभी को बराबर अवसर मिलना चाहिए, चाहे वो किसी भी कास्ट, किसी भी धर्म, किसी भी मूल वंश, किसी भी जाति, किसी भी लिंग और किसी भी जगह पर जन्म हुआ हो, सभी को लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता समान है, अवसर की समानता समान रूप से दी गई है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता के समरूपता के बारे में विचार किया गया अनुच्छेद सोलह में और अनुच्छेद पंद्रह में बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, और ये मैं बात बता देना चाहता हूं कि ये जो मौलिक अधिकार में आते हैं अनुच्छेद पंद्रह और अनुच्छेद सोलह की अगर बात हुई है तो ये मैं बता देना चाहता हूं कि अनुच्छेद चौदह से लेकर अनुच्छेद अठारह तक ये अधिकार आपको है समानता के अधिकार, समानता से संबंधित अधिकार आपको अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद सत्रह और अनुच्छेद अठारह, ये पांच अनुच्छेद हो जाते हैं। चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और ये अठारह, ये पांच अनुच्छेद अवसर की समानता और समानता के अधिकार से संबंधित है और ये मौलिक अधिकार हैं जो सभी को समरूपता से और समरूप से मिलती है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसी के आधार पर यही दो अनुच्छेद हैं जो कि सवर्णों के आरक्षण को मिलने वाला जो न्याय है कह सकते हैं, या उन लोगों को आर्थिक स्थिति से निकालने के लिए, आर्थिक स्थिति से ऊपर लाने के लिए जो सरकार की व्यवस्था और मंशा जो निकल के सामने आई है और संसद में विचार किया गया और विधेयक जो सामने लाया गया वो आर्थिक विषमता को दूर करने की बात की गई है। क्योंकि ऐसा नहीं कहा गया है कि जो आर्थिक रूप से मजबूत है उनको भी देना है। यहाँ पे बात कही गई कि सवर्ण तो है लेकिन वो आर्थिक रूप से कमजोर हैं। आपको जब भी इसका लाभ लेने का होगा तो आप ब्लॉक में जहाँ भी सी ओ के थ्रू बनता हो या फिर डी सी के थ्रू बनता हो तो वहां पर आप एक आय का सर्टिफिकेट भी जमा करते हैं कि आपकी वार्षिक आय कितनी है। अगर वार्षिक आप अगर जो लिमिट है उस लिमिट से ज्यादा दिखाते हैं तो आपको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर है अधिनियम में संविधान के अनुच्छेद पंद्रह और सोलह का संशोधन किया गया है और एक उपबंध को जोड़ा गया है जो राज्यों को आर्थिक रूप से कमजोर किसी भी वर्ग को उत्थान के लिए विशेष प्रावधान करता है। इसमें आप बहुत गौर से समझेंगे कि आर्थिक रूप से कमजोर किसी भी वर्ग को, कोई भी वर्ग जो आर्थिक रूप से कमजोर हो उसके उत्थान के लिए विशेष प्रावधान करता है, एक उपबंध जोड़ा गया है। ये आप याद रखेंगे, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। आ, मुझे लगता है कि आप लोगों को एक सौ तीनवीं और एक सौ चारवीं संविधान संशोधन विधेयक और अधिनियम कंप्लीट समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से एक सौ चौबीसवां संविधान संशोधन विधेयक और एक सौ छब्बीसवां संविधान संशोधन विधेयक एक सौ तीनवीं और एक सौ चारवीं अधिनियम के तहत है। मुझे विश्वास है कंप्लीटली समझ में आ गया होगा। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आज का यह चैप्टर एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो हाल ही के दिनों में संविधान में संशोधन किए गए हैं। आइए हम लोग जानते हैं कि संविधान संशोधन एक सौ तीन में ऐसी क्या खास बात है जिन्हें हमें जानना जरूरी है, और एक सौ चार संशोधन जो हुए हैं हाल ही के दिनों में, इसमें क्या खास बात है और क्यों हमें ये जानना चाहिए। चलिए आइए देखते हैं कि संविधान में संशोधन की प्रक्रिया किस प्रकार से की जाती है। सबसे पहले मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि संविधान में भाग बीस में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन की प्रक्रिया की जाती है। अब यहाँ मैं खास बात एक सौ तीन संशोधन जो हुए हैं, एक सौ तीनवीं संविधान संशोधन, उसके बारे में चर्चा करूंगा और साथ ही चर्चा करूंगा मैं यहाँ पर कि किस प्रकार से एक सौ चारवीं संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस पारित किया गया और इसमें क्या खास बात रही है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा यहाँ पर जो अभी एकदम हाल ही के दिनों में किए गए हैं। दो दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को एक सौ चारवीं संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस पारित किया गया राज्यसभा में। तो याद रखेंगे कि एक सौ चारवीं संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस दो दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को राज्यसभा में पास हो चुका है। तो यहाँ पर गौर करने वाली बात है कि यहाँ पे समझने का हम प्रयास करेंगे कि अमेंडमेंट्स संविधान में जो संशोधन की प्रक्रिया है वो किस प्रकार से की जाती है और इसमें क्या खास बात रही है। आइए देखते हैं। इस विधेयक के तहत भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस में संशोधन किया गया है। अगर बात करें एक सौ चारवीं संविधान संशोधन की, ठीक है, तो इसमें सबसे खास बात है कि अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस में संशोधन किया गया है। तो अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस के बारे में भी मैं अभी डिटेल में बताऊंगा कि अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस में ऐसी क्या खास बात है। शॉर्ट में अभी मैं बता देता हूं कि अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस में यह खास बात थी कि अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस बतलाता था कि सत्तर वर्षों के लिए रिजर्वेशन दी गई है। जो रिजर्वेशन आरक्षण की प्रक्रिया है, आरक्षण की जो समयावधि है वो सत्तर वर्षों के लिए है। तो इसको मैं डिटेल में अभी मैं बताऊंगा कि किस प्रकार से ये खत्म हो रहा था और किस प्रकार से इसमें दस वर्षों के लिए बढ़ाया गया, ये सारी चीजें आप समझ पाएंगे। ये समझते हैं पहले इससे पहले की बातें, चूंकि ये तीन सौ चौंतीस अनुच्छेद ये बाद की बातें हैं, पहले आगे की बातों को समझते हैं। लोकसभा और राज्यसभा, राज्य विधानसभा में अनुसूचित जातियों एस सी और अनुसूचित जनजाति एस टी के लिए आरक्षण की अवधि को दस वर्ष और बढ़ाया गया है। इसकी खास बात को समझिए कि क्या किया गया, संशोधन में क्या हुआ है। लोकसभा और राज्य विधानसभा में, लोकसभा में अब जैसा कि जानते हैं कि एस सी और एस टी के लिए सीट रिजर्व्ड है, ठीक है। कुछ लोग एस सी और एस टी दोनों कैटेगरी से रिजर्वेशन का लाभ लेके यहाँ पे जाना सुनिश्चित करते हैं। तो ऐसा ऐसी मान्यता है कह सकते हैं, या ऐसी धारणाएं हैं कह सकते हैं कि अगर ये अगर हटा दिया जाए, ये अगर आरक्षण अगर हट जाता, समयावधि तो खत्म हो चुकी थी, अगर ये हट जाता तो कोई भी लोग एस सी और एस टी वाले इसमें से चुन के दो हज़ार बीस में छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस के बाद कोई भी एस सी और एस टी रिजर्वेशन का लाभ लेके नहीं आ सकता था, चाहे वो बात हो लोकसभा की या बात हो राज्य विधानसभा की। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर पूछ लिया जाए यू पी एस सी में या किसी भी बड़े एग्जाम में जिसमें आप इंटरव्यू में हो कि एक सौ चारवीं जो संविधान संशोधन हुआ उसके आज के संदर्भ में और लोकसभा और विधानसभा के संदर्भ में क्या मायने हैं, तो आपको वहां पर बताना होगा कि अगर छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस के बाद अगर संविधान में संशोधन की प्रक्रिया अगर नहीं की जाती तो कोई भी व्यक्ति, चाहे वो लोकसभा राज्य विधानसभा हो, उसमें से एस सी और एस टी के लिए आरक्षण की जो अवधि थी वो दस वर्ष के लिए तो यहाँ पे बढ़ाई गई है, अगर नहीं बढ़ाई जाती तो वो समाप्त हो जाता और कोई भी चुन के नहीं आ सकता था। तो ये खास बात है। चलिए आगे चलते हैं।
यहाँ पर हम देखते हैं कि नेक्स्ट पॉइंट में क्या है। पूर्व में आरक्षण की समय सीमा पच्चीस जनवरी दो हज़ार बीस को समाप्त हो रहा था। अब नई समय सीमा पच्चीस जनवरी दो हज़ार तीस तक एस सी और एस टी का लोकसभा और ये लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए है, जिसको विधानसभा कहेंगे, ठीक है, लोकसभा और विधानसभा, यहाँ पर इसको काट देना है, राज्यसभा नहीं है ये, विधानसभा, लेजिस्लेटिव असेंबली विधानसभा में आरक्षण की तिथि बढ़ाई गई है। तो ये तो क्लियर हो गया, और क्यों है इसको मैं थोड़ा सा डिटेल में बताने का यहाँ पे प्रयास करूंगा, आप समझने का कोशिश करेंगे। देखिए, समझिए आप, संविधान लागू की तिथि, संविधान संविधान लागू की तिथि जैसा कि आप जानते हैं छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, सत्तर वर्ष के लिए आरक्षण दिया गया। इसमें सत्तर आप प्लस करेंगे तो आपके पास आता है छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस। तो इसीलिए छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस तक, ये देखिए पच्चीस जनवरी को कंप्लीट हो गया था। तो छब्बीस जनवरी, अब यहाँ पे पच्चीस जनवरी और छब्बीस जनवरी, इसमें कोई आपको कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि छब्बीस जनवरी यहाँ पे काउंट हो रहा है तो एक दिन यहाँ पे कम होगा ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझ पा रहे होंगे कि क्या मैं समझाना चाह रहा हूँ। पच्चीस जनवरी दो हज़ार बीस को सत्तर वर्ष पूरे हो गए, और जैसा कि अभी मैं आगे भी बताऊंगा अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस में क्या है, ये सारी बातें अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस के तहत किया गया है, जिसमें कि आरक्षण समाप्त हो जा रहा था, जिसको कि एक्सटेंड करना बिल्कुल जरूरी था। अगर एक्सटेंड नहीं किया जाता तो जो भी आरक्षण की सुविधा मिलती है एस टी और एस सी को, वो खत्म हो जाता। तो ये बिल्कुल बहुत ही महत्वपूर्ण है कि संविधान लागू की तिथि से आपको समझना है। संविधान लागू की तिथि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, उसमें आपने किया ऐड सत्तर साल, सत्तर वर्ष जब आपने ऐड किया तो वो डेट आता है आपके पास छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस। चूंकि छब्बीस पहले काउंटिंग हो चुका था इसलिए एक दिन की कमी होगी और वो पच्चीस जनवरी दो हज़ार बीस को ही समाप्त हो जाएगा। तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। पच्चीस जनवरी, अब जब अमेंडमेंट हमने किया हुआ है तो अभी इसकी तिथि पच्चीस जनवरी दो हज़ार तीस तक हो चुकी है। अब नया जब भी संशोधन की बात आएगी तो दो हज़ार तीस तक ये अब एस सी और एस टी वाले सुरक्षित हैं। अब इनको कोई भी दिक्कत नहीं है, आराम से ये लोकसभा और विधानसभा में चुन के जा सकते हैं और रिजर्वेशन का लाभ ले सकते हैं। इसलिए ये एग्जाम के दृष्टिकोण से और करंट अफेयर्स के दृष्टिकोण से भी बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। आइए चलते हैं आगे।